Hello friends, welcome to my SPD Online Study. दोस्तों देखिए यहाँ पे आपका synonyms part-8 कराए जा रहे हैं। अगर synonyms part-1 से आप नहीं देखे, देखे हैं तो उसे जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। देखिए कुछ कारणों से वीडियो नहीं आ रहा था, लेकिन आपका वीडियो डेली अपलोड होगा। तो चलिए हम लोग synonyms part-8 स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे इंग्लिश, देखिए यहाँ पे इंग्लिश का Mock test, Physics का Mock test, English का वोकेबलरी, Physics का टॉपिक वाइज और इंग्लिश का टॉपिक वाइज video upload किए जाते हैं। तो अगर आप चैनल, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे कि जब भी वीडियो हम अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं synonyms part-8। देखिए यहाँ पे बोल रहा है change, choose the best expression of the following word. जो भी वर्ड दिया है उसका synonyms फाइंड करना है। तो चेंज का क्या होगा, अल्टर होगा, रिन्यू होगा या रिव्यू होगा या रिपीट होगा। तो देखिए चेंज मीन्स होता है बदलना, आपको पता है। तो इसका जो synonyms होगा वो होगा अल्टर। देखिए रिन्यू मीन्स क्या होता है, रिन्यू मीन्स होता है रीस्टार्ट करना, आर ई रीस्टार्ट करना, और इसका होता है रिफ्रेश। रिन्यू का रीस्टार्ट और रिफ्रेश होता है। रिव्यू मीन्स होता है स्क्रूटनी, जैसे हम लोग स्क्रूटनी कराते हैं, री फिर से चेकअप को भी कराते हैं, उसे बोलते हैं स्क्रूटनी। तो इसका S C R U, S C R U T I N Y, S, S C R U T I N Y scrutiny हो जाएगा। रिव्यू का स्क्रूटनी होगा। रिपीट आपको पता है, रिपीट का होता है इन इंकॉर भी होता है, E N C O R E encore भी होता है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। चेंज का हो गया, इसका जो आंसर होगा वो होगा अल्टर। रिन्यू आपको पता है, रिन्यू मीन्स होता है रिस्टार्ट करना, रिफ्रेश करना। रिव्यू का स्क्रूटनी हो जाएगा और रिपीट का हो जाएगा encore, E N C O R E. चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। सरप्टिटियसली, सरप्टिटियसली का क्या होगा, का कामली होगा, सीक्रेटली होगा, सजेस्टिवली होगा या क्वाइटली होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सीक्रेटली। सरप्टिटियसली से इसका synonyms हो जाएगा सीक्रेटली। कामी मीन्स होता है शांति, आपको पता है, और सजेस्टिवली मतलब किसी से सजेस्ट करना। क्वाइटली मीन्स, क्वाइटली मीन्स होता है साइलेंटली, म्यूचुअली, डबली, इनऑडिबली। इसका क्वाइटली मतलब शांत होता है, S I L E N T L silently होता है। तो सरप्टिटियसली का आपका synonyms जो हो गया वो होगा सीक्रेटली। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। कामली आपको पता है, सजेस्टिवली आपको पता है, क्वाइटली मीन्स होता है चुप यानी साइलेंटली, म्यूचुअली इसका M U T E L Y mutually भी होता है यानी शांति से। तो, तो इस सरप्टिटियसली का हो जाएगा सीक्रेटली। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं।
फॉरवर्ड, फॉरवर्ड मीन्स क्या होता है? फॉरवर्ड मीन्स क्या होता है? अलार्म होगा, फोर्टेल होगा, फेल्यूर होगा या फोरफ्रंट होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी, फोर्टेल। फॉरवर्ड मीन्स होता है, फॉरवर्ड मीन्स होता है फोर्टेल, यानी भविष्यवाणी करना, यानी किसी के बारे में आपको पहले से ही पता होना, तो इसे बोलते हैं foretell, F O R E four T E double L, foretell. और अलार्म का होगा, अलार्म को पता है startle, S T A R T L E, startle भी होता है, और इसका टॉक्सिन भी होता है, T O C S I N, toxin. Foreboard का हो गया आपका फोर्टेल, synonyms अलार्म का स्टार्टल टॉक्सिन होता है। फेल्यूर आपको पता है, फोर फ्रंट मीन्स होता है सबसे आगे, सबसे आगे। तो आपको पता हो गया फॉरवर्ड का हो गया फोर्टेल, अलार्म का हो गया स्टार्टर टॉक्सिन और फोरफ्रंट का हो गया सबसे आगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं synonyms. देखिए सारे इंपॉर्टेंट synonyms कराया जा रहा है, इसमें प्रीवियस ईयर के भी जो synonyms पूछे गए वो भी इसमें इंक्लूड है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जेन्युइन। देखिए जेन्युइन जो है आपका एक्स ग्रुप में, एक्स और वाई ग्रुप में जेन्युइन का मिस स्पेल्ट वर्ड भी पूछा हुआ है और इसका synonyms भी आ चुका है। तो जेन्युइन का जो होता है वो होता है ऑथेंटिक यानी रियल। इसका जेन्युइन मतलब रियल, गुड आपको पता है, अट्रैक्टिव पता है और लवेबल पता है। तो जेन्युइन का क्या हो गया रियल। देखिए यहाँ पे लवेबल जो है ये एडजेक्टिव है, क्योंकि इसमें जो भी वर्ड में बी एल ई अगर आपको दिख जाए तो वो हो जाएगा आपका एडजेक्टिव, तो इसे आप याद रखिएगा। जेन्युइन का हो गया आपका रियल। अब नेक्स्ट देखते हैं synonyms. एडवर्स, एडवर्स मीन्स क्या होगा? एडवर्स मीन्स देखिए, एडवर्स मीन्स होता है विपरीत यानी निगेटिव। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ए। एडवर्स का हो जाएगा निगेटिव। फैसिलिटिंग, फैसिलिटिंग मतलब सुविधा होता है, डेकोरेटिव मतलब सजा होता है, यानी ornamental, orna M E N T ornamental भी होता है, इसका एडॉर्न भी होता है, A D O R N, adorn भी होता है। देखिए निगेटिव, एडवर्स का आपका synonyms निगेटिव हो गया, नहीं इसका होता है विपरीत। और फैसिलिटिंग आपको पता है, डेकोरेटिव मीन्स होता है इसका ornamental, O R N A orna M E N T A L ornamental होता है। और इसका एडॉर्न भी होता है, A D O R N adorn. और डेरोगेटिव का होता है व्युत्पन्न करना यानी ऑफेंसिव या आउटरेजियस। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए यहाँ पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का हिंदी इसलिए दिया गया कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए। और देखिए हिंदी देखने से आपको इंग्लिश और हिंदी अगर देख कर आप लोग याद करेंगे तो सबसे पहले आपको याद हो जाएगा। तो स्केप गोट का क्या होता है? स्केप गोट मीन्स होता है बलि का बकर बनाना, यानी one who is blame for the mistake of other, one who is blame for the mistakes of other, यानी दूसरों की गलती मतलब गलती कोई और करे और डांट किसी और को मिले, तो इसको बोलते हैं स्केप गोट मीन्स बलि का बकरा बनाना, one who is blame for the mistakes of other. Second देखते हैं प्रेडिकमेंट। प्रेडिकमेंट का क्या होगा? प्रेडिकमेंट मीन्स होता है दुर्दशा, डिफिकल्ट और डेंजरस सिचुएशन। वैसा सिचुएशन जो डिफिकल्ट हो और डेंजरस हो उसी को बोलते हैं प्रेडिकमेंट। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेव, नेव का क्या होगा? नेव, देखिए नेव मीन्स होता है सीधा साधा, फ्रेशर, तो उसे having natural simplicity of nature. इसका क्या होगा? नेव का होता है सीधा साधा, having natural simplicity of nature, इसका फ्रेशर भी होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फोनम ऑब्सिक्यूज। ऑब्सिक्यूज मीन्स होता है अंतिम संस्कार। इसका होगा funeral rites, F U N E R L, funeral rites, यानी इसका होता है अंतिम संस्कार। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मिसोलॉजिस्ट। मिसोलॉजिस्ट मीन्स ज्ञान से घृणा करने वाला, हेट ऑफ लर्निंग। तो देखिए मिसोलॉजिस्ट का क्या होगा? ज्ञान से घृणा करने वाला, हेट ऑफ लर्निंग। और नेव का देखिए फिर से देख लीजिए, नेव का होगा सीधा साधा, having natural simplicity of nature. Obsequies का होगा अंतिम संस्कार, फुनरल राइट्स, फ्यूनरल राइट्स। और मिसोलॉजिस्ट का हो गया ज्ञान से घृणा करने वाला, हेट ऑफ लर्निंग। देखिए फाइव synonyms है, फाइव वन वर्ड। हम लोग नेक्स्ट देखते हैं idiom phrase. देखिए idiom phrase भी आपका सारे इंपॉर्टेंट है। देखिए idiom phrase में बोल रहा है at a loss. At a loss का होता है निर्णय न ले पाना, तो इसका जो होगा to be, to be unable to decide, to be unable to decide. Next हम लोग देखते हैं second number, beat black the blue. Beat black and blue, beat black and blue means होता है अत्यधिक पिटाई करना। इसका होता है बीटिंग मर्सीलेसली, मतलब निर्दयतापूर्वक किसी को पीटना, उसी को बोलते हैं बीट ब्लैक एंड ब्लू, अत्यधिक पिटाई करना। Bone of contention, bone of contention में तो झगड़े के वस्तु, झगड़े मतलब जो भी झगड़ा उसके कारण या उसके वस्तु का कारण जो भी झगड़ा हुआ है उस वस्तु का कारण, उसका मतलब क्या कॉज है, उस सब्जेक्ट ऑफ डिस्प्यूट, यानी झगड़े का, विवाद का जो भी विषय है उसी को बोलते हैं बोन ऑफ कंटेंशन या कॉज ऑफ क्वारल भी होता है, C A U cause of Q U A double R E L, cause of quarrel भी होता है और बोन ऑफ कंटेंशन भी होता है, सब्जेक्ट ऑफ डिस्प्यूट। नेक्स्ट देखते हैं idiom phrase fair and square. Fair and square का होता है in an honesty way, in an honesty way यानी निष्पक्ष, तो इसका फेयर एंड स्क्वायर का होगा in an honesty way. Next जो फाइव नंबर है fair weather friend. Fair weather friend means मतलब मुसीबत में साथ न देने वाला मित्र। Selfish friend who are with us only in comfortable situation, मतलब ऐसा फ्रेंड जो, जो कंफर्टेबल सिचुएशन के साथ ही आपके साथ रहता है, अन्यथा जब आपको मुसीबत आए तो उस आपके साथ नहीं रहता है, तो उससे बोलते हैं फेयर वेदर फ्रेंड, यानी मुसीबत में साथ न देने वाला मित्र। Selfish friend who are with us only in comfortable situation. और फेयर एंड स्क्वायर का हो जाएगा in an honesty way.
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए मिस स्पेल्ड वर्ड आपको बताना है इसमें से कौन सा करेक्ट, कौन सा स्पेल्ड वर्ड है वो करेक्ट है। तो इसका देखिए वीडियो को पॉज कीजिए और आप भी खुद से चूज़ कीजिए। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा मुनिफिसेंट। मुनिफिसेंट का जो आंसर है ये वर्ड है करेक्ट है, M U N I F I C E N T, munificent. तो आपको याद कर लेना है, इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। देखिए जो भी वर्ड है उसको पाँच छः बार आप लिखिएगा तो याद हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बेनिफिटेड। बेनिफिटेड का क्या होगा, इसमें से कौन सा आंसर जो है वो बेनिफिटेड होगा, मतलब कौन सा करेक्ट होगा। तो देखिए बेनिफिटेड का आपका जो होगा वो होगा A, B E N E F I T E D. Benefit आप याद कीजिएगा, उसमें ई डी लगा दीजिएगा तो बेनिफिटेड हो जाएगा, B E N E F I T E D. Next हम लोग देखते हैं find the incorrectly spelled word. तो इसमें देखिए इसमें इसे भी फाइंड करना है कौन सा वर्ड करेक्ट है। तो वेटर, इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। देखिए इसको V E T E R veter in अरी, तो वैसे तोड़ तोड़ को याद करेंगे तो ज़्यादा अच्छा तरीका से याद हो जाएगा। तो वेटरिनरी का हो जाएगा V E T E R I. देखिए वेटर का याद कीजिएगा V E T E R veter in A R Y nary, veterinary. Next हम लोग देखते हैं इसमें से कौन सा करेक्ट है, इसमें बताना है इक्वानि-, इक्वानिमिटी। तो U E Q U A N I M I T Y, equanimity जो करेक्ट है वो होगा आपका आंसर ए, मतलब first equanimity, U E Q U A N I M I T Y, equanimity आपका जो आंसर होगा वो होगा फर्स्ट। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए आपका स्पेल्ड वर्ड भी लिया गया क्योंकि आपका स्पेल्ड वर्ड एक आता है इसीलिए उसी के अनुसार देखते हुए आपका लिया गया है। Find the incorrectly spelled word, इसमें ह्यूमरस बताना है कौन सा वर्ड करेक्ट है। तो ह्यूमरस आपका जो आंसर है वो होगा third, H U M O R O U S, humorous. तो देखिए ह्यूमरस का आप सकते हैं आराम से, H U M hum O R O U S humorous. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा थ्री। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, देखिए word often confuse and misused. देखिए एक ही जैसा वर्ड जो होता है जो समझने में प्रॉब्लम होता है, तो इसको देखिए इसमें तीन वर्ड है, एडॉप्ट, एडेप्ट और अडेप्ट। तो एडॉप्ट मीन्स होता है अपनाना या गोद लेना, टू एक्सेप्ट या to take another person child legally, मतलब कानून किसी को गोद लेना और अप-, अपनाना। एडेप्ट मीन्स होता है निपुण यानी स्किलफुल, प्रोफिशिएंट, मतलब कोई भी चार्ज में कोई भी काम में निपुण हो यानी स्किलफुल हो, प्रोफिशिएंट हो। प्रोफिशिएंट का देखिए प्रोफिशिएंट का प्रीपोजिशन जो होता है वो होता है इन। देखिए अडेप्ट, अडेप्ट मीन्स होता है ढालना यानी टू चेंज अकॉर्डिंगली, मतलब अकॉर्डिंग के अनुसार, मतलब जो भी सिचुएशन है उसके अनुसार अपना खुद को ढालना, उसको बोलते हैं अडेप्ट। और अडेप्ट मीन्स होता है निपुण यानी स्किलफुल, और अडॉप्ट मीन्स होता है अपनाना या गोद लेना। तो देखिए आपको इसको याद कर लेना है। तो देखिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपको फिलर करना है। They dash a new policy, तो एडॉप्टेड होगा, एडेप्टेड होगा या एडेप्टेड होगा। तो they dash a new policy, they adopted यानी वो न्यू पॉलिसी को अपनाया, तो they adopted a new policy. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा A, they adopted a new policy. इसीलिए देखिए आपको इसका हिंदी इंग्लिश दोनों लिखवा दिया गया है कि जिसका आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। नेक्स्ट देखिए, देखिए खुद को, खुद से आप इसको फिल कीजिए, खुद से फिल द ब्लैंक्स जो दिया है उसमें खुद से जो वर्ड है उसको पढ़कर आप इसमें फिल कीजिए। He dash himself to his new life, तो इसमें क्या होगा, एडॉप्टेड होगा, एडेप्टेड होगा या एडेप्टेड होगा। तो इसका he dash himself to his new life, तो ही एडेप्टेड, एडेप्टेड देखिए इसमें ए है ना, एडेप्टेड में बीच में ए है, तो आप इसे ट्रिक से भी याद करते हैं। एडेप्ट मीन्स एडजस्ट करना, यानी खुद को उसके प्रति ढालना। He adapted himself to his new life, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं we should dash his proposal, तो वी शुड एडॉप्ट होगा, एडेप्ट होगा या एडेप्ट होगा। तो we should adopt his proposal, यानी उसके प्रपोजल को हमें अपनाना चाहिए, तो वी शुड एडॉप्ट हो जाएगा। इसका जो होगा we should adopt his proposal. देखिए आप भी पढ़िए, मीनिंग निकालिए, उसके बाद इसको इसमें देखिए कौन सा चूज कीजिए, कौन सा करेक्ट है और कौन इनकरेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं four number, he is dash at a computer, तो ही इज एडेप्ट होगा। एडेप्ट मीन्स होता है स्किलफुल, वो कंप्यूटर में दक्ष है यानी माहिर है, तो he is adept at a computer. देखिए एडेप्ट के साथ प्रीपोजिशन क्या आता है, एट, आपको ये भी याद करना है। He is adept at computer. Next हम लोग देखते हैं you ought to have dash his plan, you ought to he we you ought to have dash his plan, यानी हमें उनके प्लान को क्या अपनाना चाहिए था, तो अपनाना चाहिए था यानी स्वीकार करना चाहिए था, यानी अपनाना चाहिए था। इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ये होगा एडॉप्टेड, यानी उसके जो उन, उनका जो प्लान है उसको एडॉप्ट करना चाहिए था, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए, एडॉप्ट। और एडेप्ट मीन्स आपको पता है स्किलफुल होता है, और एडेप्ट मीन्स होता है एडजस्ट करना, यानी सिचुएशन के अनुसार खुद को उसके प्रति ढालना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं they dash a little girl, तो दे देखिए तो बहुत सिंपल है, they adopted a little girl, यानी वह एक छोटी बच्ची को गोद लिया वे लोग, तो they adopted a little girl. Next देखिए सारे इंपॉर्टेंट हैं, सारे कंफ्यूजिंग जो भी वर्ड है वो आपके डेली कराए जाएंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं He has dash extremely well, he has dash extremely well. तो देखिए ही हैज, इसमें थोड़ा प्रॉब्लम होगा, तो he has adapted, he has adapted extremely well, यानी वो बहुत अच्छी तरह से अपने आप को एडजस्ट कर लिया है, तो ही कर चुके हैं, तो he has adapted extremely well. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे 8 number, he is dash at a telling a lies. तो ही इज एडॉप्ट होगा, एडेप्ट होगा या एडेप्ट होगा, तो इसका जो होगा वो होगा adept. He is adept at telling a lies, यानी वो झूठ बोलने में क्या है, माहिर है, यानी इस प्रोफिशिएंट है, मतलब ये इसमें निपुण है, झूठ बोलने में माहिर है। तो he is adapted, he is adept at a telling a lies. Next हम लोग देखते हैं 9 number, we must dash to today harass harsh realities, यानी we must adapt, we must adapt today to today's harsh realities, यानी जो हार्श रियलिटीज़ यानी अभी का जो सिचुएशन चल रहा है उसके प्रति हम लोग को मतलब एकदम मस्ट ही हम लोग को अडेप्ट होना चाहिए। तो we we must adapt today harsh realities, तो इसका जो होगा हम लोग का यानी बी होगा adapt, we must adapt to today harsh realities, यानी हमें आज की कठोर वास्तविकताओं के अनुकूल होना चाहिए थे, यानी उसके अपनाना चाहिए हम लोग के जो भी आज का जो सिचुएशन चल रहा है उसके प्रति हम लोग को अडेप्ट करना होगा। We must adapt to today harsh realities. Next हम लोग देखते हैं 10 number, she is very, she is very dash at dealing with the media. तो she is very dash at dealing with the media, तो इसका जो होगा वो होगा अडेप्ट, यानी वो मीडिया से डील करने में क्या है, स्किलफुल है, यानी माहिर है। तो she is very adept at dealing with the media, तो इसका जो होगा वो होगा सी। देखिए आपको तीन जो भी वर्ड है, अडेप्ट है, एडॉप्ट है और एडेप्ट है, इसको समझना है और इसमें चूज द करेक्ट आंसर में आपको फिल करके सही करना है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए अरेंज द गिवन सेंटेंस, जो भी सेंटेंस है इसको अरेंज करना है, यानी पी क्यू आर एस बोलते हैं इसको, जंबल वर्ड्स बोलते हैं। तो the pigeon we are used, तो इसको वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से इसको अरेंज कीजिए। तो बोल रहा है the pigeon we are used as a messenger, यानी जो पिजन था उसको मैसेंजर के तौर पे यूज़ किया जाता था। कब? इन द ओल्डन डेज, यानी पुराने समय में। टू कैरी मैसेज, यानी मैसेज को कैरी करने के लिए, which were tied to their feet, यानी जो भी पिजन था पहले कबूतर थे तो उनको मैसेंजर के तौर पर यूज किया जाता था और उसके उनके पैर में मैसेज को टाइट कर दिया जाता था, यानी बांध दिया जाता था, जिसके अनुसार वो एक जगह से दूसरे जगह जाता था। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा C, the pigeon were use to, the pigeon were use, the pigeon were use as a messenger in the olden days to carry message which were tied to their feet. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका सी।
तो देखिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। तो हम लोग का देखिए सारा कंप्लीट हो गया। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और देखिए जो भी word synonyms, antonyms, one word substitution, idiom phrase कराया जा रहा है, यानी Physics का जो भी कराया जा रहा है, प्रीपोजिशन कराया, सारे इंपॉर्टेंट है, सारे प्रीवियस ईयर हैं। तो देखिए इसे आप समझिए और इसे पढ़िए, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। अगर इस, अगर आपको इस वीडियो को देखने में थोड़ा भी आपको समझने में प्रॉब्लम हुआ तो इसे फिर से दोबारा से देखिए और इसे समझिए। तो चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।